नमस्ते दोस्तों, आप लोग कैसे हैं? आशा करता हूं दोस्तों आप लोग बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों बिहार डीएसटी की भर्ती आई हुई है ऑफिस अटेंडेंट की, आपको पता होगा। दोस्तों इस वीडियो में हम बात करेंगे आपका कितना परसेंट है ना, ताकि आपको अप्लाई करना चाहिए, आपको पता होना चाहिए दोस्तों इसमें एग्जाम नहीं होने वाला। तो बहुत सारा हमारे पास मैसेज आ रहा था और बच्चे डायरेक्ट कॉल से भी पूछ रहे थे, सर हमारा परसेंटेज टेंथ में इतना है, क्या हम अप्लाई कर सकते हैं? तो बिल्कुल आपको बताऊंगा कैटेगरी वाइज कितना परसेंट आपको अप्लाई करना चाहिए और बेसिक डिटेल्स आपका जॉब कहाँ करना पड़ेगा, यानी जॉब प्रोफाइल बताएंगे, सारा ए टू जेड सरल भाषा में आपको जानकारी देंगे। पहले देखिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। जैसे कि मैंने बताया दोस्तों bihar DST office attendant का ये दोस्तों जो भर्ती निकली हुई है ना, वो निकली हुई है, ठीक है। टोटल पोस्ट की इसमें बात करें तो दो सौ अड़तीस पोस्ट पे ये वैकेंसी है। अप्लाई की लास्ट डेट की बात करें तो इकतीस अक्टूबर तक फॉर्म भरे जाएंगे। फॉर्म भराना स्टार्ट हो चुका है, लास्ट डेट इकतीस अक्टूबर तक है, तो आप लोगों को फॉर्म भरने का अच्छा खासा भी डेट है। फी एक भी रुपये नहीं लग रहा है, जीरो रुपये है। तो सभी को अटेम्प्ट करना चाहिए, जो मैं आगे आगे आपको बताऊंगा ना कितना परसेंट है, तभी आप लोग अप्लाई कीजिएगा। एज लिमिट की बात करें ना तो ध्यान समझिएगा, एक जनवरी दो हज़ार बाईस आपका एज काउंट किया जा रहा है। अठारह से लेकर सैंतीस साल जनरल वालों का, बीसी ईबीसी है तो तीन साल का छूट यानी चालीस साल तक, एससी और एसटी का दोस्तों पाँच साल यानी बयालीस साल तक भरेंगे। फीमेल कैंडिडेट का ध्यान समझिएगा, फीमेल की अगर बात करें ना दोस्तों तो फीमेल का अगर लास्ट डेट की बात करें, एज की बात करें तो अठारह से चालीस साल, और फीमेल में एससी हैं और एसटी हैं तो आपका बयालीस साल तक हो जाएगा, अट्ठारह से बयालीस साल तक, ठीक है। देखिए दोस्तों यहाँ पर योग्यता मात्र टेंथ पास है, ऑल इंडिया कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, ये भी ध्यान दीजिएगा। ये केवल बिहार के लिए नहीं है, बिहार के बाहर के भी रहने वाले हैं ना, उनके लिए भी दोस्तों वैकेंसी है, तो ऑल इंडिया कैंडिडेट अप्लाई करेंगे। एक चीज़ ध्यान दीजिएगा, ऑल इंडिया कैंडिडेट यहाँ पर लिखा भी है, जो जॉब का लोकेशन होगा ना वो केवल आपका बिहार होगा। आरक्षण का लाभ बिहार के निवासियों को मिलेगा, ये ये क्यों लिखा है दोस्तों? देखिए अदर स्टेट के बच्चे अगर अप्लाई करेंगे ना, as a general candidate apply करेंगे, ठीक है, यूआर कैटेगरी में अप्लाई करेंगे, क्योंकि दोस्तों आरक्षण का लाभ बिहार के मूल निवासियों को मिलता है, यानी डोमिसाइल आपका बिहार के हैं अगर रहने वाले तभी आपको मिलेगा, जैसे छूट मिलता है ओबीसी का, एससी एसटी का, तो वो मिलेगा। अदर स्टेट वाले जनरल से अप्लाई कीजिएगा। डॉक्यूमेंट्स दोस्तों ध्यान समझ लीजिएगा, जाति प्रमाण पत्र और निवास प्रमाण पत्र आपका मांगेगा, बिहार के मूल जो कैंडिडेट है उनको बनवाना है, बाकी अदर्स को जरूरत नहीं है। सैलरी का देखिए दोस्तों, लेवल वन का सैलरी है अठारह हज़ार बेसिक है, बेसिक अठारह हज़ार और महंगाई भत्ता चौंतीस परसेंट जोड़ लीजिए, डीए जिसको बोलते हैं दोस्तों, अठारह का चौंतीस परसेंट निकालिएगा ना तो लगभग लगभग संतावन अट्ठावन सौ रुपये होता है, तो पच्चीस हज़ार के आसपास प्लस ही मिलेगा सैलरी। जो सैलरी आपका मिलेगा ना छब्बीस हज़ार से भी ज़्यादा आपका सैलरी मिलेगा, स्टार्टिंग छब्बीस सत्ताईस हज़ार के आसपास स्टार्ट होगा, तो अच्छा खासा आपका सैलरी भी होने वाला है, ठीक है। और जो आपका जॉब होगा ना विज्ञान और प्रौद्योगिकी दोस्तों प्रौद्योगिकी विभाग में होगा, ठीक है। आगे सारा उसको बताएंगे आगे क्या क्या काम करना पड़ता है, पहले यहाँ पर देख लीजिए। Selection process on the basis of merit, ठीक है, तो यानी दस दसवीं का परसेंटेज पर अब कितना परसेंट है तो आगे हम बताएंगे। पहले कैटेगरी वाइज सीट देख लीजिए, एक जगह आप लोगों को बहुत सारा कंफ्यूजन हो रहा था। जनरल का 99 है, ईडब्ल्यूएस का चौबीस है, बीसी का मात्र जीरो सीट, मात्र क्या मतलब है ही नहीं सीट, ठीक है। अब बीसी वाले कैंडिडेट अब बहुत दुविधा में है, हमारा तो सीट है नहीं तो हम कैसे अप्लाई करेंगे। देखो अप्लाई करने का एक तरीका है दोस्तों, आपको क्या करना है ना, as a general candidate apply करना है, ठीक है। जनरल से आप फाइट कीजिएगा, जनरल में अपना जो बीसी कैटेगरी है ना, तो बीसी कैटेगरी आपको बना बताना ही नहीं है, जनरल से भरिएगा, भर सकते हैं, बिल्कुल भर सकते हैं। तो जाति प्रमाण पत्र की जरूरत नहीं होगा, बस आपको निवास प्रमाण पत्र देना है, ठीक है। तो जनरल में आपको भरना है क्योंकि सीट नहीं है और फी भी नहीं लग रहा है, जनरल में भरिए, कोई दिक्कत नहीं है, जनरल से आप लोग फाइट कीजिएगा, ठीक है। देखिए ईबीसी का चालीस सीट हो गया, एससी का पैंसठ और एसटी का दो सीट है। अब एसटी में भी दो ही सीट है, तो एसटी वाले कैंडिडेट भी चाहे तो जनरल से भर सकते हैं, ठीक है, जनरल से आप लोग भी भर सकते हैं। अब दो सीट में क्या फाइट कीजिएगा, तो भर सकते हैं जनरल से। देखिए बीसी फीमेल का रिजर्वेशन होता है, आठ सीट है, फ्रीडम फाइटर पाँच सीट है, पीएच दिव्यांग का दस सीट है। तो अच्छा खासा दोस्तों इसमें सीट दिया गया है। अब देखिए ध्यान से समझिएगा दोस्तों, कितना परसेंटेज अंक होने पर फॉर्म अप्लाई करना चाहिए, तो ध्यान से समझिएगा क्योंकि फी इसमें नहीं लग रहा है। और बहुत सारे छात्र हमसे पूछ रहे हैं सर हम तो बिहार बोर्ड से हैं, बिहार बोर्ड का क्या अलग जाएगा और सीबीएसई के जो बच्चे हैं उसका अलग जाएगा? नहीं, दोनों का दोस्तों परसेंट देखा जाएगा, बस आप किसी भी बोर्ड से उससे मतलब लेना देना कुछ है नहीं, ठीक है। तो एक तरह से दोस्तों आप कह भी सकते हैं कि एक तरह से भेदभाव भी होता है, क्योंकि जो बिहार बोर्ड के बच्चे हैं या अदर स्टेट के ले ले, जो वहाँ के जो बोर्ड के बच्चे होते हैं, जो जो सरकारी बोर्ड हो गया, जैसे बिहार में बिहार बोर्ड हुए उसके बच्चे और जो सीबीएसई के बच्चे हैं, दोनों में जो भैया परसेंटेज में अंतर होता है। कोविड काल में आपको पता होगा ना कि भैया टेन से जीपीए मिल गया था, यानी नाइन्टी फाइव परसेंट समझ लीजिए, नाइन्टी फाइव परसेंट बहुत सारे बच्चों को मिला हुआ है, क्योंकि पेपर तो हुआ नहीं था, ऐसे ही नंबर मिल गया भैया। तो भाई बिहार बोर्ड में जहाँ टॉपर होता है ना, टॉपर का क्या होता है दोस्तों, अस्सी परसेंट या ज़्यादा से ज़्यादा होगा तो भैया पचासी परसेंट, ठीक है, अस्सी परसेंट या ज़्यादा से ज़्यादा पचासी परसेंट, ठीक है, इसी पर टॉपर होता है ना। और सीबीएसई वाला होता है तो नाइन्टी नाइन आ जाता है, तो भैया इसी में मतलब एक तरह से हो जाता है। तो अब भैया किसको अप्लाई करना चाहिए, ध्यान से समझिएगा, भेदभाव तो है ही, लेकिन क्या कर सकते हैं दोस्तों, जो है परसेंटेज बेस पर। इससे पहले जीडीएस का वैकेंसी आया था, अड़तीस हज़ार नौ सौ तिरपन के आसपास पोस्ट था, उसमें भी परसेंटेज में था, हंड्रेड में हंड्रेड बच्चों ने बता दिया था भैया हमारा हंड्रेड में हंड्रेड परसेंटेज है, बहुत सारा इसमें होता है। तो देखिए जिन बच्चों का अस्सी परसेंट से ज़्यादा है उनको तो हंड्रेड परसेंट दोस्तों हंड्रेड परसेंट अप्लाई करना चाहिए। अस्सी परसेंट से ज़्यादा है तो भैया छोड़िएगा मत, क्योंकि फी भी नहीं लग रहा है, आपका चांस है। इसी में देखिए क्या होता है ना, बोलते हैं ना देखा देखी होता है दोस्तों, ठीक है। बहुत सारे बच्चे क्या करते हैं ना भैया, चलो परसेंटेज पे है, हमारा तो इतना है नहीं, इसी कारण अप्लाई नहीं करते हैं कि बोलो वो इतना होगा भैया नब्बे जाएगा पंचानवे जाएगा। देखिए इसी में दोस्तों बहुत कम फॉर्म अप्लाई होता है, तो इसलिए आपको अस्सी परसेंट वाले जरूर अप्लाई कीजिएगा। बाकी एस सी एस टी वाले कैंडिडेट, बाकी ये दोस्तों एस सी एस टी छोड़ के एस सी एस टी का पचहत्तर प्लस है परसेंटेज तो अप्लाई करना चाहिए।
बाकी दोस्तों यहाँ पर फीमेल कैंडिडेट का भी सत्तर प्लस है, ठीक है, सत्तर परसेंट से ज़्यादा है, सत्तर परसेंट प्लस है, अप्लाई करना चाहिए। और दोस्तों पीएच कैंडिडेट का कितना भी है सभी को अप्लाई करना चाहिए, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। फ्रीडम फाइटर और पीएच कैंडिडेट का जितना भी परसेंट है सभी अप्लाई कर दीजिए बस, ठीक है। तो यही दोस्तों कंफ्यूजन नहीं है, बाकी अप्लाई कीजिए, कोई फी वगैरह लग नहीं रहा है। अब जॉब प्रोफाइल देख लीजिए, ये जो वैकेंसी निकली हुई ना दोस्तों, ठीक है, यहाँ पर देख लीजिए कार्यालय परिचारी की वैकेंसी है, ये आपका ऑफिस वाला जॉब है, ठीक है। जॉब प्रोफाइल बता रहा हूँ, ऑफिस में काम कीजिएगा, ये नहीं कि फील्ड वर्क दे देगा भैया घुमाते रहेगा चौबीसों घंटे, नहीं, ऑफिस में काम होगा। विभाग का नाम है विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी विभाग, इसमें आपका जॉब होगा। ऑफिस वाला मस्त जॉब है, सैलरी भी मस्त है और काम भी मस्त है दोस्तों, ठीक है, कोई ये नहीं है। इनको एग्जाम लेना चाहिए था, आप लोग बताइएगा दोस्तों, कमेंट में जरूर बताइएगा, क्या आपको नहीं लगता कि इनको एग्जाम कंडक्ट करवाना चाहिए? परसेंटेज पे क्यों ले रहे हो भाई, एग्जाम बोलो ना, परसेंटेज पे क्या जीडीएस वाला सिस्टम बना रखे हो, सभी को मौका दो ना। परसेंट से क्या होता है, दसवीं बारहवीं में जिसका परसेंट है उसके बाद हो सकता है वो पढ़ना स्टार्ट करे, तो भैया करेंट भी एग्जाम लेना चाहिए, या सभी एग्जाम जितना भी भारत का एग्जाम होता है सारा परसेंटेज में कर दो, यही जब करना है तो। मतलब एक तरह से ये दोस्तों ठीक मुझे लगता नहीं, क्या आप लोगों को ठीक लगता है? किसी को ठीक नहीं लगेगा, जाहिर सी बात है। आप लोग कमेंट बताइएगा दोस्तों, क्या इसका एग्जाम आप लोगों को लगता नहीं कि एग्जाम पर इसका सिलेक्शन होना चाहिए, मेरिट पर नहीं, जरूर बताइएगा। इसलिए दोस्तों मैं बोलता हूँ ना कि सरकार पर दबाव बनाया जाए, कोशिश हमारी यही रहती है कि भैया सभी को साथ न्याय हो, अब भैया बिहार बोर्ड वाले और सीबीएसई वाले में अंतर ना हो, तो सभी से एग्जाम कंडक्ट रहा है, हालांकि एग्जाम इसमें है नहीं। तो दोस्तों आप लोग जरूर ट्राई कीजिएगा, अप्लाई कर दीजिए, हो सकता है कुछ आगे चल के बदल भी जाए, एग्जाम भी ले ले तो कुछ भी हो सकता है, तो इसलिए आपको जरूर अप्लाई करना चाहिए। फिलहाल दोस्तों वीडियो में बस इतना ही रखते हैं, कोई सवाल हो तो कमेंट के माध्यम से आप लोग पूछ लीजिएगा, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाइएगा। धन्यवाद।